हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। आज हमारा पार्ट टू लेक्चर है Photosynthesis पे, और हमने Photosynthesis के पार्ट वन में क्या देखा था, लाइट रिएक्शन को कंप्लीट कर लिया था, क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम को देख लिया था, क्लोरोफिल कैसे बनता है, कहाँ बनता है वो भी देख लिया था। अब रही आज के लेक्चर की बात, तो आज के लेक्चर पर अपन कंप्लीट करेंगे डार्क रिएक्शन को, क्योंकि लाइट रिएक्शन अपने पूरा कंप्लीट कर लिया। अब आते हैं डार्क रिएक्शन पर। तो चलो इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो डार्क रिएक्शन से आप क्या समझते हो, फिर से एक बार रिकेप कर देता हूँ। अगर आप नए हो तो आप ने, अगर आप नए हो हमारे चैनल पे तो आपको ये पता नहीं होगा, तो चलो मैं फिर से एक बार रिकेप कर देता हूँ। डार्क रिएक्शन हमने कहा था जब प्लांट जो है एनर्जी को रखती हैं फूड बनाने के लिए, उसी रिएक्शन को कहते हैं डार्क रिएक्शन। इसका मतलब इस रिएक्शन में हम सिर्फ क्या देखेंगे कि फूड कैसे बनता है उसको देखना है अपन को। ओके, तो डार्क रिएक्शन मेनली स्ट्रोमा में होता है। स्ट्रोमा का हमने देखा था ना, कहाँ पर था आपको याद होगा, क्लोरोप्लास्ट जब हमने पढ़ा था तो वहाँ पर स्ट्रोमा भी देखा था और स्ट्रोमल फ्लूइड भी देखा था। तो उसी स्ट्रोमा में डार्क रिएक्शन होता है। इट मीन्स फूड जो है स्ट्रोमा में ही बनता है। ओके, और इसका मेन एंजाइम होता है रूबिस्को एंजाइम। रूबिस्को जो होता है वो डार्क रिएक्शन का मेन एंजाइम कहलाता है। क्यों कहलाता है? क्योंकि इसका दो काम होता है, एक अच्छा काम और एक बुरा काम। अच्छा काम क्या होता है और बुरा काम क्या होता है वो दोनों बताते हैं। अच्छा काम ये है कि वो कार्बन डाइऑक्साइड का एडिशन कर लेता है। अब बोलो कि सर अगर वो सी ओ टू का एडिशन कर रहा है तो वो अच्छा काम कैसे हुआ? इट मीन्स वो कार्बोक्सिलेशन कर रहा है। बिल्कुल, क्योंकि हमें पता है केमिस्ट्री के लैंग्वेज में एडिशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड को हम कार्बोक्सिलेशन कहते हैं। तो ये अच्छा काम कैसे हो सकता है? अच्छा काम इसलिए होता है क्योंकि जो रूबिस्को एंजाइम होते हैं वो पाँच कार्बन का चेन बनाता है और जैसे ही इसे सी ओ टू मिलता है तो इससे एक कार्बन को ले लेता है। तो कार्बन को जैसे ही लेगा तो ये छः कार्बन का चेन बन जाएगा। अब छः कार्बन का चेन बन जाएगा तो याद करो हमने जब ग्लूकोज पढ़ा था तो वहाँ पर देखा था हमने कि C six H twelve O six होता है। इट मीन्स ग्लूकोज के लिए, फूड के लिए क्या चाहिए, छः कार्बन का चेन होना चाहिए, जो कि रूबिस्को बनाता है। किस लिए बना, कैसे बनाता है? तो वो एडिशन करता है सी ओ टू का। बुरा काम यह है कि जब वो एडिशन कर ले ऑक्सीजन का, ओ टू का। अब बोलोगे सर ये तो अच्छा काम होना चाहिए था। तो अच्छा काम इसलिए नहीं है भाई क्योंकि हमें क्या करना है, फूड बनाना है। और फूड हमने कहा था क्या होता है, शुगर होता है। उसमें भी कौन सा, तो हेक्सोज शुगर होता है जिसको अपन ने ग्लूकोज बोला था, जिसके लिए छः कार्बन का चेन होना नेसेसरी है। तो जैसे ही अगर ये पाँच कार्बन का चेन है इसके पास, अगर ये एक ऑक्सीजन आता है तो वो पाँच कार्बन का चेन ही रहेगा, छः कार्बन का चेन नहीं बन सकता। इट मीन्स फूड हमारा नहीं बनेगा। तो उस लिए हम बोलते हैं कि ये रूबिस्को एंजाइम का खराब काम है। तो यहाँ पर हमारा जो रूबिस्को का टॉपिक था वो हमारा क्लियर हो चुका होगा, राइट।
अब आपको पढ़ना है स्टोमाटा के बारे में। एक्चुअली ये टॉपिक तो रेस्पिरेशन में देना चाहिए था, पर आपके बुक में इसी में दे दिया है, तो चलो इसी में कंप्लीट कर लेते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। स्टोमाटा कहाँ प्रेजेंट होता है? तो लीफ में प्रेजेंट होते हैं। जो लीफ में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, टाइनी पोर्स होते हैं ना, उस जगह पे स्टोमाटा प्रेजेंट होते हैं। स्टोमाटा का रोल एक्चुअली होता है गैसेस एक्सचेंज में। जैसे कि वो प्लांट जो है वो क्या करते हैं हमारे लिए, ऑक्सीजन को देते हैं और क्या करते हैं, सी ओ टू को लेते हैं। लेकिन कब करते हैं? डे टाइम में करते हैं। तो डे टाइम में जो स्टोमाटा होता है वो ओपन होता है। ओपन होने के कारण वो सी ओ टू को अपने पास ले पाता है और ऑक्सीजन को हमें दे पाता है। लेकिन रात के टाइम Photosynthesis नहीं होता, क्योंकि हम सबको पता है Photosynthesis जो होता है वो लाइट रिएक्शन होता है, मतलब लाइट प्रोसेस है वो। जब उसे लाइट मिलेगी तभी हो सकता है। कैसे होगा वो हम एक्सपेरिमेंट के थ्रू भी देखेंगे, पर अभी तो मैं इतना बता रहा हूँ, इतना कुछ हम जान चुके हैं Photosynthesis के बारे में, तो ये तो हमें पता ही है कि डे प्रोसेस होता है, लाइट के बिना ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो सकता। तो रात के टाइम में लाइट जो है मिलती नहीं है, तो उस टाइम क्या होता है, स्टोमाटा क्लोज हो जाते हैं। तो स्टोमाटा जब क्लोज हो जाएंगे तो वो सी ओ टू को अपने पास लेगा नहीं, तो सी ओ टू को अगर लेगा नहीं तो वो क्या करेगा, ऑक्सीजन को दे नहीं पाएगा। तो it means रात के टाइम में प्लांट जो होते हैं वो सी ओ टू को छोड़ देते हैं और ऑक्सीजन को लेना शुरू कर देते हैं, है ना। इसीलिए कहा जाता है कि रात के टाइम प्लांट के पास नहीं रहना चाहिए, पेड़ के पास नहीं रहना चाहिए, क्योंकि उस टाइम वो रेस्पिरेशन करते रहते हैं। It means वो सी ओ टू को छोड़ देते हैं और ऑक्सीजन को ले लेते हैं, राइट। लेकिन एक मज़े की बात बताऊं, सारे प्लांट ऐसा नहीं करते। जो एक प्लांट है जिसको कहते हैं फाइकस रिलीजियस, जिसको हम लोग कहते हैं पीपल, वो पेड़ जो है वो हमेशा ऑक्सीजन सप्लाई करता है, चाहे दिन हो या रात हो, ओके। और अमेज़न रेन फॉरेस्ट को अपन लंग्स ऑफ द प्लेनेट भी कहते हैं, क्योंकि हमें पता है ना वो फोर्टीन परसेंट ऑक्सीजन अभी भी वहाँ से आता है। एक्चुअली पहले तो फोर्टी परसेंट था, अब वहाँ से सीधा फोर्टी परसेंट आ गया है। क्यों आया वो हम इकोसिस्टम में कवर करेंगे, राइट। इसके बाद हमें पढ़ना है कार्बन साइकिल के बारे में, जो कि आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके बुक में वो कार्बन साइकिल को थोड़ा डिटेल में दिया गया है, तो जाहिर सी बात है वो बोर्ड में आता होगा। तो चलो कार्बन साइकिल को भी कंप्लीट करते हैं। बहुत ईजी ट्रिक है, कुछ भी नहीं है, बस समझते चलो। देखो फैक्ट्री है एक, मान लो आप कोई लैंड लिए हो, वहाँ पर आपने एक फैक्ट्री खोला है, तो फैक्ट्री से भी गैस लिबरेट होगा। कौन सा गैस लिबरेट होगा? सी ओ टू गैस लिबरेट होगा। तो वो सी ओ टू कहाँ जमा होगा? एटमॉस्फेयर में जा करके जमा होगा। वो एटमॉस्फेयर में सी ओ टू है तो सी ओ टू को लेगा कौन? प्लांट लेगा, बिल्कुल। प्लांट सी ओ टू लेगा, उसे सनलाइट मिलेगी। हमने रूट में क्या देते हैं? वाटर भी देते हैं, तो उसे वाटर भी मिल जाएगा। रिएक्शन करेगा, बिल्कुल करेगा। क्या बनाएगा? क्लोरोफिल बनाएगा। Photosynthesis कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ तक का प्रोसेस आपको कंप्लीट हो गया कि Photosynthesis तो हो गया सर, बिल्कुल Photosynthesis हो गया। अब इसके अलावा, इसके अलावा जो पेड़ का जो टूटा हुआ पार्ट होता है, मान लो पेड़ जो है उससे कुछ लीफ गिर गया, उसको खाएगा कौन?
एनिमल्स खाएंगे, हार्बीवोर्स खाएंगे। मान लो हार्बीवोर्स नहीं खाते हैं तो वो नीचे सड़ता रहेगा, राइट। वो नीचे सड़ जाएगा, इट मीन्स वो डिकम्पोज हो जाएगा। डिकम्पोजिशन उसी को कहते हैं, डिकम्पोज होने को कहते हैं डिकम्पोजिशन। क्यों होता है? क्योंकि उसमें डिकम्पोजर्स लग जाते हैं। डिकम्पोजर्स में भी क्या होता है तो हम हायर क्लास में पढ़ेंगे, अभी आपके जानने की चीज़ नहीं है, बस इतना जान लो कि वो जो प्लांट है वो डिकम्पोज हो जाते हैं, राइट। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं है ना, बिल्कुल मज़ेदार है। अब देखो एनिमल ने कुछ लीफ मान लो खाया था तो वो वेस्ट प्रोडक्ट को भी तो बनाएगा, तो वो वेस्ट प्रोडक्ट भी कहाँ आएगा, लैंड सरफेस पे आएगा। तो वो लैंड सरफेस पे एक टाइम ऐसा भी आएगा वो वेस्ट प्रोडक्ट जो होता है वो फॉसिल फ्यूल का काम करने लगेगा, वो मतलब उससे भी सी ओ टू गैस लिबरेट होगा, बिल्कुल होगा। फिर से वो सी ओ टू गैस कहाँ चला जाएगा, एटमॉस्फेयर पे चला जाएगा। फिर से वो सी ओ टू को कौन लेगा, प्लांट लेगा। फिर से वो सी ओ टू को प्लांट लेके क्या करेगा, ऑक्सीजन देगा। क्या करेगा वो, फिर Photosynthesis करेगा। तो ये जो प्रोसेस होता है ये ऐसा ही रोटेट करता रहता है, रोटेट करता रहता है। तो इसी साइकिल को हम कहते हैं कार्बन साइकिल, कि किस तरह कार्बन जो है वो रोटेट कर रहा है। सी ओ टू है, इट मीन्स वहाँ कार्बन है ना, तो कार्बन है, तो इसी साइकिल को कहते हैं कार्बन साइकिल। अब इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो जो मैं आपको बता देता हूँ। तो कार्बन साइकिल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बात है। पहला है कि जो जितने भी सी ओ टू है वो सबसे ज़्यादा आते कहाँ से हैं पता है? वो सबसे ज़्यादा आते हैं हमारे ओशियन से। जितने जितना जहाँ ओशियन होता है वहाँ पर सी ओ टू ज़्यादा रिलीज होते हैं, ओके। और अगर हम बात करें तो एक साइकिल जब कंप्लीट होता है कार्बन का, तो उस साइकिल कंप्लीट होने के बाद कुछ साइकिल कुछ कार्बन का लॉस भी हो जाता है, राइट। अगर हम बात करें तो हम अगर डेली लाइफ में कार्बन को कैसे, कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे रिलीज़ करते हैं तो हम हमें पता ही होगा। अगर हम किसी लकड़ी को जलाते हैं तो कार्बन लिबरेट हो रहा है, किसी वुड को जलाओ तो भी कार्बन लिबरेट हो रहा है, फॉरेस्ट में आग लग गई कार्बन लिबरेट हो रहा है, फॉसिल फ्यूल को जलाते हैं उससे भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है। मतलब सिंपल सी बात है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है इट मीन्स कार्बन भी रिलीज हो रहा है। इसका मतलब तो समझ गए होगे अभी तक आप लोग। तो ये सारे के सारे जो अभी हमने कहा ये सब additional source of C O two in atmosphere में आते हैं। इट मीन्स वो ऐसे सोर्सेस है कि मान लो हमने किसी लकड़ी को जलाया तो ये नेचुरल प्रोसेस नहीं था लेकिन हमने किया। मान लो हम कोल को जला रहे हैं तो ये भी नेचुरल प्रोसेस नहीं है, ये हम कर रहे हैं। तो ये सारे के सारे किस तरह प्रोसेस में आ जाएंगे, ये सारे के सारे प्रोसेस को हम कहते हैं additional source of C O two in atmosphere. तो यहाँ तक मेरे हिसाब से अब आपको कार्बन साइकिल में भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर होती है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, उसमें मैं फिर से बता बता दूंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ओके। तो कुछ साइंटिस्ट हैं जो आपके बुक में दिए गए हैं, चलो उनके बारे में बताते हैं। पहले साइंटिस्ट हैं जोसेफ प्रीस्टली। जोसेफ प्रीस्टली का जो एक्सपेरिमेंट है ना वो बहुत ही मज़ेदार है। इनका कहना था कि हम बिना ऑक्सीजन के सर्वाइव नहीं कर सकते, अगर हमें लाइट मिलती रहेगी तो हम सर्वाइव नहीं कर सकते हैं।
तो उन्होंने क्या किया कि बेल जार एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने बेल जार को लिया और उसके अंदर क्या किया, उसने कैंडल को जलाया और वहाँ पर एक उसने रैट को रख दिया, चूहा को रख दिया। कुछ टाइम के बाद उन्होंने देखा कि चूहा मर गया। कैसे मर गया होगा? तो सिंपल सी बात है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा होगा उस फ्लेम से। तो कार्बन डाइऑक्साइड एक टाइम पे ऐसा हो गया होगा कि जब पूरा भ-, मतलब वहाँ जो कंटेनर उसने रखा था, जो भी जार उसने रखा था, उसमें पूरा सी ओ टू फुल हो गया होगा। तो सी ओ टू जब फुल हो गया तो सिंपल सी बात है वो इम्प्योर एयर है। वो इम्प्योर एयर को अगर रैट लेता है तो माउस लेता है तो मतलब क्या है, वो मर ही तो जाएगा ना। दूसरी बात, कैंडल बंद हो गया था, मतलब कैंडल जो जल रहा था वो बंद हो चुका था। कैंडल बंद हो गया, इसका कारण क्या है? क्योंकि उसे ऑक्सीजन नहीं मिली। हमें सबको पता है कि हम अब अगर किसी चीज़ को जलाते हैं तो उसके लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए ही चाहिए। तो कैंडल अगर जल रहा था, उसे ऑक्सीजन मिली ही नहीं, तो सिंपल सी बात है ज़्यादा देर तक चलेगा नहीं। तो उसने समझ लिया। दोबारा से उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और इस बार उसने एक प्लांट को वहाँ रख दिया। कुछ टाइम के बाद आए, फिर उन्होंने देखा कि यहाँ अभी भी रैट जिंदा है। तो वहाँ क्या हुआ होगा? कुछ भी नहीं, लाइट जो चल रहा था उससे सी ओ टू रिलीज हुआ होगा। वो सी ओ टू कौन एब्जॉर्ब करेगा? प्लांट लेगा। प्लांट क्या करेगा? Photosynthesis करेगा। दूसरी बात, वो क्या कर रहा है? ऑक्सीजन को सप्लाई भी कर रहा है। तो वो ऑक्सीजन कौन लेगा? रैट ले लेगा। तो रैट भी जिंदा रहेगा, प्लांट भी जिंदा रहेगा और लाइट भी जलता रहेगा। तो उन्होंने एसेंशियल रोल बताया था कि ऑक्सीजन का बहुत एसेंशियल रोल होता है किसी भी एक्सपेरिमेंट में। ओके, और हमारे लिए तो एसेंशियल है ही, अगर ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो हम जिंदा रह सकते हैं क्या? नहीं रह सकते हैं। तो इसी एक्सपेरिमेंट को देख करके एक मोल्स आए थे, मोल्स हाफ, वो भी इसी तरह का एक्सपेरिमेंट बना दिए। उन्होंने बोल दिया कि सी ओ टू भी Photosynthesis के लिए ज़रूरी है। जाहिर सी बात है यार, जब उन्होंने ऑक्सीजन को कहा तो इन्होंने सोचा कि यार हम भी कुछ महान काम करते हैं, हम क्या करते हैं, सी ओ टू को कह देते हैं, राइट। क्योंकि सिंपल सी बात है, सी ओ टू अगर प्लांट को मिलेगा नहीं तो वो ऑक्सीजन रिलीज कैसे करेगा, बनाएगा कैसे? सी ओ टू मिलेगा तभी तो वो बनाएगा, राइट। तब आपको प्रोसेस तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि Photosynthesis मैंने कह लिया है कि लाइट और सी ओ टू दोनों मिलेगा भाई तभी वो Photosynthesis कर सकता है, जो कि उस केस में मिल रहा था उसे। तो उन्होंने बस यही कह दिया कि सी ओ टू जो है वो ज़रूरी है उसके Photosynthesis करने के लिए। कोई और साइंटिस्ट आएगा वो भी कह देगा कि यार वाटर भी ज़रूरी है, तो बिल्कुल ये तो ज़रूरी है ही। तो इसीलिए एक साइंटिस्ट आए जिसको हमने कहा ब्लैकमैन, उन्होंने एक लॉ दिया, लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर्स। उन्होंने बोला कि कुछ भी हो जाए, हमारे जो लैंड है यहाँ पर चार से पाँच चीज़ ऐसे हैं जो लिमिटिंग फैक्टर हैं, वो कभी भी ख़त्म हो सकते हैं। अब बोलेंगे क्या क्या, तो सबसे पहला आता है लाइट। लाइट भी जो एक लिमिटिंग फैक्टर का काम करता है, टेम्परेचर भी लिमिटिंग फैक्टर का काम करता है, सी ओ टू भी लिमिटिंग फैक्टर का काम करता है और वाटर भी लिमिटिंग फैक्टर का काम करता है। ऐसा तो नहीं है हमारे पास कि वाटर बहुत सारा है आज वेस्ट करते चलो, ऐसा नहीं है, ये वो भी एक लिमिटिंग फैक्टर है। ओके, और इन्होंने एक भी बात और कही थी कि इ-, इ-, ये जो जितने सारे प्रोडक्ट अभी हमने बताए, जो भी हमने एबायोटिक फैक्टर बताया, वो सारे के सारे लिमिटिंग फैक्टर तो है ही, लेकिन इसके अलावा अगर इसमें से कोई मिसिंग हो जाता है, मतलब कोई मान लो कि वाटर हम नहीं देते हैं, वाटर कम दे देते हैं, तो ये सारे के सारे अटैक किस पे करेंगे, Photosynthesis पे करेंगे। मतलब Photosynthesis का प्रोसेस में प्रॉब्लम भी ला सकते हैं। किसी की कमी हो गई तो Photosynthesis में प्रॉब्लम आ सकता है। ओके, अब हम बात करते हैं तो लाइट के बारे में। तो लाइट के बारे में हम सबको पता है कि लाइट का सैचुरेशन जो होता है वो टेन परसेंट एनर्जी को सैचुरेट करके प्लांट अपना खाना बनाने में यूज करती है। ऐसा नहीं है ना कि पूरा लाइट जितना आ रहा है सनलाइट वो पूरा प्लांट यूज कर ले, ऐसा नहीं होता, राइट। टेन परसेंट ही एनर्जी वो लेता है। आपको नोट्स में ये सब दिख जाएगा, तो ये सब मेरे को बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सारे पॉइंट्स मैंने लिख दिए हैं, आप एक बार रीड कर लेना। और यहाँ पर हमारा टॉपिक जो होता है वो कंप्लीट होता है। और आप मेरे को कमेंट करके बताना कि हमारा ये जो चैप्टर है आपको कैसा लगा। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट ज़रूर करो यार। और अगर अच्छी लगी वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाना। Thank you.